ब्रह्मांड में कई ऐसी अनगिनत शक्तियां हैं जो हमें दिखती नहीं, लेकिन हमें वारंवार उनके होने का आभास होता है। उनमें से ही सबसे बड़ी शक्ति है मंत्रों की शक्ति, जिससे हम किसी भी नकारात्मक ऊर्जा या सकारात्मक ऊर्जा को अपने पास बुला सकते हैं। अगर मंत्रों की बात करें तो मंत्रों का राजा ओम को कहा जाता है। ब्रह्मांड में कोई भी मंत्र हो, उसकी शुरुआत ओम से ही होती है। इसीलिए मंत्रों का राजा केवल ओम को कहा जाता है। अगर हम केवल ओम की ही साधना करें तो कैसा होगा? अगर सारे मंत्रों का राजा ओम है तो हम उसी की साधना करेंगे। उसी की साधना करने के लिए हमें सबसे पहले ब्रह्म मुहूर्त में उठना पड़ेगा। ब्रह्म मुहूर्त में उठेंगे या फिर रात को उठेंगे, लेकिन ये साधना केवल और केवल स्वच्छ मन और सुंदर शरीर से ही की जा सकती है। इसका अर्थ ये है कि हमें जब कभी भी om ki sadhna करने बैठना है तब हमें स्नान करना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। स्नान करने के बाद हम आलती पालती मारकर एक जगह स्थित बैठेंगे। ध्यान रहे हमारी रीढ़ की हड्डी सीधी हो। हड्डी अगर सीधी होगी तो हमें जो साधना हम कर रहे हैं उसका ज़्यादा परिणाम हमें देखने को मिलता है। उसके बाद हम लगातार सांस अंदर लेते वक्त और बाहर लेते वक्त ओम इस प्रकार हमें उस ओम ध्वनि का जाप करना है। इस ओम ध्वनि के जाप से हमें हमारा मन अपने वश में आने के लिए बहुत ज़्यादा सहायता मिलेगी। और इस ईश्वर ने हमारी सारी शक्तियाँ उस मन के अंदर ही छुपा दी है, क्योंकि ईश्वर को पता था अगर इंसान की सारी शक्तियाँ पहाड़ पर छुपा दी तो कभी ना कभी वो इंसान वहाँ भी पहुँच जाएगा। अगर इंसान की सारी शक्तियाँ समुद्र के गहराई में छुपा दी तो इंसान कभी ना कभी उस गहराई तक भी पहुँच जाएगा। और इंसान की सारी शक्तियाँ अगर इस ब्रह्मांड में कहीं पर भी छुपा दी तो इंसान वहाँ भी पहुँच सकता है। लेकिन इंसान इतना बेवकूफ़ है, वो शक्तियाँ अपने पूरे ब्रह्मांड में ढूंढेगा। उस ईश्वर तक जाने का वो मार्ग जो है वो इंसान पूरे ब्रह्मांड में ढूंढेगा, लेकिन खुद के अंदर कभी नहीं ढूंढेगा। इसलिए उस ईश्वर ने जो इस ईश्वर के पास जाने का एक केवल और केवल एकमात्र मार्ग है, और इस ईश्वर की जो शक्तियाँ है वो सब इंसान के खुद के अंदर ही छुपा दी है। इसलिए इस मन के अंदर जो शक्तियाँ छुपी हुई है, जिसके अंदर उस ईश्वर तक पहुँचने का मार्ग है, उनको बाहर लाने के लिए हमें ओम की सहायता लेनी पड़ेगी। ओम ध्वनि इतनी पवित्र है कि हमारे ऋषि मुनियों ने हर मंत्र के आगे ओम लगा दिया। ऐसा करने से मंत्र की शक्तियाँ कई गुना बढ़ती है। दोस्तों, अगर ओम का उच्चारण सही ढंग से किया जाए तो ओम जितना शक्तिशाली मंत्र इस ब्रह्मांड में कोई भी नहीं।
ओम को ईश्वर का निराकार स्वरूप कहा जाता है। ओम को अगर साकार रूप में देखें तो ओम ही ब्रह्मा, विष्णु और महेश का एकत्रित रूप होता है। ओम ही सृष्टि का पालन करता है, संचालन करता है और संहार भी ओम ही करता है। यानी कि यह सिद्ध हो गया कि ओम ही उस निराकार परमेश्वर का एक स्वरूप है। वरना बिना बात के हर कोई अपने मंत्र के आगे ओम नहीं लगाता दोस्तों। om ki sadhna ग्यारह दिन की होगी। ग्यारह दिन आप पूर्णिमा से शुरू कर सकते हैं, किसी भी माह की पूर्णिमा हो सकती है वो, लेकिन पूर्णिमा से ग्यारह दिन तक इस om ki sadhna हमें करनी है। साधना करने के लिए सबसे पहले हमें पूर्णिमा के दिन ही सुबह जल्दी उठना है और ब्रह्म मुहूर्त यानी कि सूरज निकलने से पहले डेढ़ घंटा पहले जो होता है उसे ब्रह्म मुहूर्त कहते हैं। उसी दौरान हमें om ki sadhna करनी है। इसमें किसी भी प्रकार का बंधन नहीं है कि हमें एक माला करनी है, दो माला करनी है, दस माला करनी है। ओम om ki sadhna करने के लिए माला की आवश्यकता ही नहीं है। जब तक जहाँ तक आपका दिल चाहे वहाँ तक आप इस om ki sadhna को कर सकते हैं, लेकिन कम से कम आपको दस मिनट तक om ki sadhna लगातार करनी है। इस ओम की ध्वनि को महसूस करना है। जब तक आप मुंह से ओम बोल रहे हैं तब तक आपको कानों से उस ओम की ध्वनि को सुनना भी है और सारा लक्ष्य अपना उस ओम के ऊपर ही केंद्रित करना है। उसके बाद जैसे जैसे आपकी om ki sadhna आगे आगे बढ़ती जाएगी वैसे वैसे आपके शरीर में कंपन होना शुरू हो जाएगा। आपके मन में ईश्वर के प्रति आस्था बढ़ने लगेगी और आपके मन में अजीब अजीब ख्याल आएंगे कि मैं मर रहा हूँ, मेरे साथ ऐसा हो रहा है, मुझे भूत दिखाई दे रहे हैं। लेकिन उससे डरिएगा मत दोस्तों, ये सब उस ईश्वर ने हमारी परीक्षा लेने के लिए किया होगा होता है। इसलिए अगर आपका शरीर भी om ki sadhna करते वक्त कांप रहा हो तो इससे डरिएगा मत। डरने के बजाय आपकी साधना ऐसे ही जारी रखिए। धन्यवाद दोस्तों, आज की वीडियो में रुकते यहीं पर। ओम नमः शिवाय।